हेलो एवरीवन, आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Massiveskill Mechanical में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को टॉप 10 Production technology के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और उसके आंसर डिस्कस करूंगा। ये इस वीडियो का पहला पार्ट है और आगे आने वाले बहुत से पार्ट्स में हम Production technology को कवर करेंगे, ठीक है। और अगर आपको इस वीडियो का फ्री PDF चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आप कंटिन्यूस कमेंट करते हैं कि सर PDF चाहिए, PDF चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, आप वहां से जा करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करने के बाद में आप फ्री में PDF ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि twist drill is a side cutting tool, front cutting tool, end cutting tool या नन ऑफ this. तो ट्विस्ट ड्रिल जो है, ये ट्विस्ट ड्रिल बिट का मैंने कुछ एग्जाम्पल लिया है। ट्विस्ट ड्रिल कुछ इस तरह का होता है और ये होता है आपका एंड कटिंग टूल, यानी कि option number C is a correct answer. Question number 2 में आते हैं कि the tool made of cemented carbide wear out faster at slow speed, medium speed, fast speed या वेरी फास्ट स्पीड। तो जो टूल जो है सीमेंटेड कार्बाइड का बना हुआ होता है वो बहुत ही जल्दी घिस जाता है अगर उसकी स्पीड जो है वो स्लो हो, ठीक है, क्योंकि सीमेंटेड कार्बाइड जो है वो हाई स्पीड या फास्ट स्पीड के लिए या वेरी वेरी फास्ट स्पीड के लिए बनाया जाता है। अगर उसको कम स्पीड पर चलाएंगे तो वो जल्दी घिस जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 है कि the rake angle required to machine brass. जब कभी भी ब्रास आ जाए तो रेक एंगल हो, कोई भी एंगल हो, आप आंख बंद करके उसको 0 डिग्री मार दीजिए, ठीक है। फिर चाहे वो हाई स्पीड स्टील हो, हाई कार्बन स्टील हो, किसी भी केस में तो ब्रास से मतलब रेक एंगल आपका 0 डिग्री है। रेक एंगल कौन सा है? ये वाला एंगल रेक एंगल है। मैंने आपको ड्राइंग भी लेकर के आया हूँ ताकि आपको समझने में काफ़ी ज़्यादा ईजी हो, ठीक है। अगले क्वेश्चन में है कि क्वेश्चन नंबर 4 की the lip angle of a single point tool है। लिप एंगल, ये मैंने कटिंग टूल का पूरा का पूरा एंगल का लेके आया हूँ। लिप एंगल कहाँ पे है? सबसे ज़्यादा जो एंगल रहता है वो लिप एंगल में रहता है, ठीक है। कितना रहता है? वो रहता है आपका 60 to 80 degree lip angle. ये आपका लिप एंगल है, ये आपका लिप एंगल में है, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है कि the average cutting speed for turning brass with high speed steel tool. Brass के लिए कितना होता है? 15 to 19, 25 to 31 metre per minute, 60 to 90 metre per minute या 90 to 120 metre per minute. तो ब्रास के लिए होता है 60 to 90 metre per minute. Option number C is the correct answer. Question number 6 में आते हैं कि gear lapping is an operation after heat treatment, prior to heat treatment, for gear reconditioning या नन ऑफ this. तो गियर लैपिंग जो है वो कौन सा ऑपरेशन है? वो होता है प्रायर टू हीट ट्रीटमेंट, मतलब हीट ट्रीटमेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रायोरिटी होता है गियर लैपिंग के लिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 है कि drill considered as a cutting tool having zero rake. अगर किसी ड्रिल में रेक एंगल जो जीरो है तो उसको क्या बोलेंगे? Flat drill, straight fluted drill, parallel shank twist drill या टेपर्ड शैंक ट्विस्ट ड्रिल। तो drill considered as cutting tool having zero rake is known as straight fluted drill, यानी कि option number B is a correct answer. अगले क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 है कि the lead screw of a lathe has single start, double start या मल्टी स्टार्ट थ्रेड।
ठीक है। तो लीड स्क्रू में कौन सा थ्रेड होता है? लीड स्क्रू में जो होता है वो आपका होता है मल्टी स्टार्ट थ्रेड, ठीक है। Option number C is a correct answer. 9 question है कि in up milling the thickness of chip is minimum at the beginning of the cut and maximum at the end of cut, या maximum at the beginning of cut, या minimum at the end of cut, या uniform throughout the cut, या नन ऑफ this. तो पहले मैं आपको अप मिलिंग और डाउन मिलिंग के डायग्राम समझाता हूँ। ये जो है आपका अप मिलिंग के लिए है। अप मिलिंग में क्या होता है कि जो आपका इसके ऊपर जो कटिंग टूल है मिलिंग मशीन का, वो उसका डायरेक्शन इधर रहेगा और वर्क पीस का डायरेक्शन ऐसा रहेगा, मतलब दोनों एक दूसरे के उल्टा रहेगा। तो उल्टा रहने की वजह से क्या होता है कि स्टार्टिंग में जो चिप है वो कम निकलेगा, फिर बाद में ज़्यादा ज़्यादा चिप निकलता है। तो उस वजह से अप मिलिंग में क्या होगा, तो अप मिलिंग में क्या होगा, minimum at the beginning of cut, beginning मतलब इनिशियल में या बीच में, beginning of cut and maximum at the end of cut. तो option number A is a correct answer. अभी मैं आपको डाउन मिलिंग समझाता हूँ कि डाउन मिलिंग में थिकनेस कैसे होता है। डाउन मिलिंग में ये अगर आपका कटिंग टूल है तो उसका जो वर्क पीस है वो भी इसी डायरेक्शन में रहेगा। तो इस वजह से क्या होता है, दोनों का डायरेक्शन जब सेम रहता है तो शुरू में ही काफ़ी ज़्यादा हाई मात्रा में निकल जाता है आपका चिप्स, ठीक है। उसके बाद जो चिप्स निकलता है वो काफ़ी कम निकलता है। तो मतलब maximum at the beginning of cut and minimum at the end of cut, it will be down milling, ठीक है। फॉर डाउन मिलिंग के लिए ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है the machining of titanium is difficult due to high thermal conductivity of titanium, chemical reaction between tool and work, low tool chip contact area या नन ऑफ this. तो टाइटेनियम पे जो मशीनिंग करना होता है वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है। ऐसा क्यों होता है? तो वो होता है क्योंकि टाइटेनियम में जो टूल चिप कॉन्टैक्ट एरिया होता है वो काफ़ी कम होता है। तो option number C is a correct answer, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है क्यू फॉर you, यानी कि क्वेश्चन फॉर you. आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर मुझे नीचे कमेंट करके बताना है, ठीक है। और आपको इसके साथ एक और कमेंट करना है। क्या करना है कि 10 क्वेश्चन में से आपने कितने क्वेश्चन का राइट आंसर दिया, या आप मुझे ईमानदारी के साथ इसका आंसर दीजिए। Lapping is an operation of making a cone shaped enlargement of the end of a hole, या smoothing and squaring the surface around a hole, या sizing and finishing a small diameter hole, या producing a hole by removing metal along the circumference of a hollow cutting tool. ये चार ऑप्शन है। लैपिंग का राइट आंसर क्या होगा कमेंट करके बताइए। और प्लीज़ प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप NMDC का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप हमारे YouTube channel को ज्वाइन करके या उसे सब्सक्राइब करके आप हमारे फैमिली का एक इम्पॉर्टेंट मेंबर बनने की कोशिश करें। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए।